तो हेलो दोस्तों, क्या हाल है आपका? उम्मीद है अच्छे ही होगा। तो यार मैं हूं ok paaji और आज मैं बात करने वाला हूं जो कि बॉक्सिंग वर्ल्ड की सबसे बड़ी जो लाइट हैवीवेट TitleFight थी अनडिस्प्यूटेड टाइटल के लिए आर्थर और BivolBeterbiev के बीच में, उसका क्या रिजल्ट आ गया है। देखिए, आपको तो पता चल ही गया होगा कि आर्थर ने इस फाइट को जीत लिया है। मैं खुद चाहता था कि आर्थर इस फाइट को जीतें, लेकिन जो डिसीजन आया है, जो मैंने फाइट देखी है, मुझे लगता है कि इस फाइट को BivolBeterbiev ने जीता है। लोग क्या कहेंगे और सब लोगों का क्या ओपिनियन है, तो वो एक तरफ रख के मुझे ऐसा लगता है कि भाई सऊदी अरेबिया में ये फाइट हुई थी और इस फाइट में BivolBeterbiev को एक Robbery जो कहते हैं वो हो गई है उनके साथ और वो इस फाइट को हार गए हैं। ठीक है, अगर मैंने सारी फाइट की देखकर बात करूं तो पहले 4 राउंड तो भाई मैं सीधा BivolBeterbiev को दूंगा, सीधा, क्योंकि उस बंदे का प्रेशर बहुत ज़्यादा हार्ड था और वो बंदा बार बार पुश कर रहा था, डिफेंस उसका टू the point था। और बॉक्सिंग में एक सबसे बड़ी बात होती है कि भाई आप ये नहीं देखा जाता कि आप कितना अच्छा अटैक कर रहे हो, बॉक्सिंग में ये देखा जाता है कि आप डिफेंस कितना अच्छा कर सकते हो। जो फ्लॉयड मेवेदर हैं, उन्होंने अपना 50-0 का रिकॉर्ड जो है इसी तरीके से मेंटेन कर रहा है। उन्होंने कनेलो को भी हराया है। उनकी सबसे बड़ी बात थी उनका डिफेंस, वो अपने आप को डैमेज नहीं पहुंचाते थे। ठीक है, आर्थर जो है वो एक अच्छे हिटर हैं लाइट हैवी वेट में और बहुत ही बढ़िया तरीके से उन्होंने 12 के 12 राउंड्स जो थे किए हैं और पूरी फाइट मैंने देखी और ऐसे पता ही नहीं चला मुझे कब फाइट निकल गई। लेकिन अगर मैं सारी ओवरऑल फाइट की बात करूं तो मुझे ऐसा लगा कि BivolBeterbiev इस फाइट को जीत चुके थे। और लास्ट में भी आप अगर देखें कि BivolBeterbiev ने अपने हाथ ऊपर कर लिए थे और आर्थर जो थे वो रिंग के एक साइड जाके बस खड़ गए थे। उनको पता था कि भाई वो हार गए हैं। ये मैं एक जजिस का कहना चाहूँगा कि जजिस ने ये रॉन्ग जजिंग की है। ठीक है, पहले 4 राउंड सीधा BivolBeterbiev ने, 5th और 6th round में मैं आर्थर का कह सकता हूँ कि उन्होंने डैमेज पहुंचाया था, लेकिन डैमेज इतना ज़्यादा नहीं पहुंचाया जितना उन्होंने डिफेंस किया था BivolBeterbiev ने। और अगले सारे राउंड्स जो थे राउंड 9 से लेके 12 तक, वो BivolBeterbiev ने बहुत ही अच्छे तरीके से डिफेंस किया है। हाँ, लास्ट के कुछ राउंड में मैं कह सकता हूँ कि BivolBeterbiev थक गए थे, लेकिन ओवरऑल जो थे पूरे 12 में से 12 में से 7 राउंड तो पक्का Bivol ने जीते थे भाई, जैसा कि मैंने देखा था। और इस फाइट का आउटकम बिल्कुल ही ऑपोजिट आया, ठीक है। मैं जब डिसीजन हो रहा था तो मैंने सुबह 4 बजे थी ये फाइट, मैंने 6:30 बजे उठ के ये फाइट देखी और मुझे लगा था कि मैंने इंस्टाग्राम वगैरह कुछ नहीं खोला, मैंने सीधा जाके फाइट देखी और मैं डिसीजन देख के शॉक था। बॉक्सिंग में ऐसा होता है, लेकिन लेकिन Bivol जो है उन्होंने अपनी हार को एक चैंपियन की तरह लिया है। उन्होंने कहा है next time I will prove myself. और आर्थर से पूछा गया और उनका एक्सप्लेनेशन भी ऐसा ही था कि भाई ठीक है, आप सबने देख लिया कि हाँ मैं जीत गया। तो बड़ी फाइट थी, लेकिन दोनों ने बहुत ही अच्छी तरीके से फाइट लड़ी। लेकिन इस फाइट की एक कमी मुझे ये लगी कि इसका डिसीजन जो था वो Bivol को जाना चाहिए था। मैं खुद आर्थर को सपोर्ट कर रहा था, लेकिन मुझे लगता है कि भाई Bivol ने ये फाइट को जीता था। और आपने देखा होगा कि आर्थर की जो हिटिंग पावर है वो बहुत ही ज़्यादा कमाल की है। उन्होंने Bivol को एक आई पे बहुत ही तगड़ा डैमेज दिया है, लेकिन वो डैमेज जो था वो इन बिटवीन राउंड्स में था, वो उनकी हिटिंग पावर है। लेकिन ओवरऑल the fight Bivol ने इस फाइट को डोमिनेट किया है। और मैं ये मानता हूँ पर्सनली कि Bivol इस टाइम सबसे बेहतर और सबसे ज़्यादा जो ओल्ड स्कूल वाले हम बॉक्सर्स को जानते हैं उनसे स्किल सेट लेके इंस्पायर होके वो आज लड़ते हैं। और आज के टाइम पे Bivol टॉप के बॉक्सर है। आर्थर बहुत अच्छे हैं, उनकी हिटिंग पावर बहुत अच्छी है। आज तक वो 12 राउंड किसी से नहीं लड़े थे, ठीक है, लेकिन 12 राउंड लड़ने के बाद दोनों ही ऐसा लगता था कि भाई ये 12 राउंड और लड़ देंगे। ये फाइट 24 राउंड्स की भी होती तो ये फाइट 24 राउंड चलती, इतनी ज़्यादा तगड़ी फाइट थी। इस फाइट को देख के मुझे इस्लाम और डस्टिन पोरियर की जो UFC की फाइट थी वो याद आ गई, ठीक है। उसमें तो इस्लाम ने डोमिनेट सीधा कर दिया था ग्राउंड और ग्रैपलिंग में और सबमिशन से जीता था। लेकिन इस फाइट में Bivol ने अपना जो डिफेंस था वो बहुत ही अच्छे तरीके से करा। अटैक जो था Bivol वेट कर रहे थे कि भाई आर्थर उनको हिट करें, जब भी आर्थर हिट करते थे तो वो 1-2 का कॉम्बिनेशन आर्थर को दे देते थे और उनसे आगे लीड में बढ़ जाते थे। हर एक राउंड में ऐसा हुआ और कई बार तो राउंड में ऐसा हुआ कि भाई आपने देखा होगा कि जो इस फाइट को ऑर्गेनाइज करवा रहे थे वो भी खड़े होके ऐसे आगे को आ गए थे। और मुझे भी ऐसे लगा था कि भाई अब कुछ नॉकआउट वाला सीन होगा दोनों में से, लेकिन दोनों ही बहुत ही टफ चिन को कैरी करते हैं। और बस इस फाइट की मुझे एक कमी ये लगी कि इसका डिसीजन जो था वो Bivol को जाना चाहिए था, जो कि फेयर होता। तो इस आज की वीडियो के लिए इतना ही, और उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और अगर ये वीडियो पसंद आई तो ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए आपको पता ही है क्या करना है। और thank you.